नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके पास nothing phone 1 है, 2 है, कोई भी फ़ोन है नथिंग का, तो यहाँ पे आप सिम इंसर्ट करके नेटवर्क सेटअप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बॉटम की साइड यहाँ पे सिम ट्रे देखने को मिलेगी, ये एंटीना बैंड के बगल में मैं आपको दिखा देती हूँ ये। तो आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि यहाँ पे आपका माइक्रोफोन होता है, ठीक है, और ये आपका सिम ट्रे का स्लॉट होता है। और यहाँ पे ये जो राउंड के अंदर आपको होल देखने को मिलता है, आपको इसमें अपना सिम इजेक्टर इंसर्ट करना है, ये बाहर निकल जाएगा। अब यहाँ पे हम सिम इंसर्ट करेंगे, तो यहाँ पे मैं सिम लगा दूँगी और इस टाइप से आपको सिम लगानी है और बैक साइड में इस टाइप से ये दो सिम ऐसे लग जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपको इंसर्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट पे आप क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट है तो यहाँ पे इंटरनेट की सेटिंग आ जाती है। यहाँ पे आप वाईफाई भी कनेक्ट कर सकते हैं। वाईफाई के अलावा यहाँ पे वोडाफोन का सिम या फिर जियो का सिम, दो सिम लगा रखे है, तो यहाँ पे आप इंटरनेट भी कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नेट के साथ साथ आपका आ जाता है डेटा रोमिंग। तो जैसे कि मान लो यहाँ पे कोई एक सिम को हम पहले चूज़ कर लेते हैं, उसकी सेटिंग करेंगे। मान लो जियो चूज़ कर लिया, अब यहाँ पे जियो का मोबाइल डेटा ऑन हो गया है। मोबाइल डेटा बंद करना तो बंद कर देंगे, ऑन करना ऑन कर लेंगे। यहाँ से रोमिंग आपको एक्टिव कर देनी है, येस पे क्लिक कर देंगे ताकि आपका नेटवर्क इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है। और इसके बाद ऐप डेटा यूसेज आ जाता है, तो अगर मोबाइल डेटा ऑन कर लिया है तो यहाँ से आप मोबाइल data limit सेट कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपका डेटा ड्यूरिंग कॉल्स, ये ऑटोमेटिकली स्विच का ऑप्शन ऑन रहने देंगे ताकि अगर आप कॉल पे हैं तो भी आपका बैकग्राउंड में इंटरनेट चलना चाहिए, तो आप इसे इनेबल कर देंगे। और इसके बाद प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे आप यहाँ पे 5G select कर लेंगे, स्मार्ट 5G on रखेंगे अपना, वाईफाई कॉलिंग पे क्लिक करेंगे। वाईफाई कॉलिंग आपका वोडाफोन के लिए इनेबल रहेगा, इस पर क्लिक करेंगे। ओवर वाईफाई जियो पे जाएंगे, जियो के का भी यहाँ पे ओवर वाईफाई रहेगा। अब यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग क्या होती है ये तो आपको पता ही होगा कि एक नेटवर्क का नाम होता है जिससे आपकी बेहतर कॉलिंग हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे ऑपरेट वीडियो कॉलिंग ये वाला ऑप्शन ऑन रहने देना है, ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क ये इनेबल रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम पे जाएंगे और यहाँ पे आपका ये इनेबल कर देंगे और यहाँ पे आप एक बार इसको रीसेट कर देंगे और इनेबल कर देंगे उसके बाद।
और अगर इनेबल नहीं हो रहा है एक बार और रीसेट करेंगे, सिम को दोबारा से डाल लेंगे, ठीक है।
कभी भी फेल नहीं होता।
तो APN अभी आपका अपने आप ही कनेक्ट हो जाएगा।
इसीलिए
इसके बाद बैक कर लेंगे और इसके बाद एक बार और बैक कर लेंगे। और अब हम वोडाफोन के लिए चले जाएंगे। वोडाफोन में भी हम सेम चीज़ रोमिंग एक्टिव कर देंगे। यहाँ पे data limit आ जाता है, ये डाल लेंगे और यहाँ पे 5G network select करके स्मार्ट 5G on कर देंगे और 5G स्टैंड लोन।
सही से।
अब इसका मतलब क्या होता है कि आ, कहीं पे अगर 5G network आपका अवेलेबल है और काम नहीं कर रहा है तो क्या होगा कि जहाँ पे भी थोड़ा बहुत इसको लगेगा ना कि 5G network available है तो ये ऑटोमेटिकली स्विच हो जाएगा। कभी 4G कभी 5G इस टाइप से स्विच होता रहेगा, मतलब बेटर कवरेज नहीं देता। तो इसको आप हो सके तो ऑन कर लीजिएगा, वैसे कोई नुकसान नहीं है इसको बंद करने से, इसको बंद ही रहने देंगे। 4G कॉलिंग आप ऑन रखेंगे इसका। और यहाँ पे वाईफाई कॉलिंग है, यहाँ पे आप जियो के लिए सेम चीज़, वोडाफोन के लिए सेम चीज़, और यहाँ पे ऑपरेट वीडियो कॉलिंग और ये चीज़ ये चीज़ एक बार रीसेट कर लेंगे और यहाँ पे इस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे बैक कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे सिम आ जाता है, तो सिम में यहाँ पे कॉलिंग के लिए आ, ये सेम चीज़ है, बैक कर लेंगे, जो अब मैंने वहाँ से बताया सेम चीज़ यहाँ से हो जाएगी। डेटा प्रेफर्ड, इंटरनेट किससे चलना चाहिए, सिम वन से या सिम टू से, वो आप स्विच कर लेंगे। कॉलिंग के लिए कौन सा यूज़ करना चाहते हैं, सिम वन या सिम टू, या फिर ऑलवेज आस्क, मतलब जब भी कॉल करेंगे तो आपसे पूछेगा कि किससे लगाना है। और इसके लिए आप, और इसके बाद आप एसएमएस के लिए भी इन दोनों को चूज़ कर सकते हैं या तीसरे वाले को। इसके बाद बैक कर लेंगे और इतनी सेटिंग आप कर लीजिएगा। ये प्रॉपर सेटिंग मैंने आपको बता दी है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।